बहुत से लोग जाने अन्जाने मिरोज ही कुछ ऐसी गलतियां कर देती हैं जिनके कार्ण मालक्ष्मी उनसे नराज हो जाती हैं इस बज़ा से उनके हमेशा घर में धन की कमी बनी रहती हैं मानेताओं के अनुसार मालक्ष्मी को कभी भी सफेद फुल जैसे गोड़ा चमपा रातराने के फुल भूल कर भी नहीं चड़ाना चाहिए चाहिए जोती सास्त के अनुसार मा लक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए साम के समाइघर के मंदिर में दिपक जरूर जला है ऐसे न गरने से मा लक्ष्मी नराज हो जाती है जो लोग किचन में फैले रात के जुठे बरतन अगले दिन साफ करते हैं माना जाता है ऐसे घरों में मा लक्षमी कभी भी निवास नहीं करती इसलिए रात को समय किचन साफ कर सकते हैं नारी को मा लक्षमी को सवरूप माना जाता है जिस घर में नारी को अपमान होता है वहां मा लक्षमी कभी भी निवास नहीं करती है मा लक्षमी को धन की देवी मा कहा जाता है और वे सिर्फ ऐसे घड़ों में ही निवास करती है जहां साफ सफाई खास ख्याल रखा जाता है जिस घड़ में गंदिगी रहती है उस घड़ में मा लक्षमी की निवास नहीं होती है अगर आप भी अपने जीवन में आर्थिक संकट से निजात पाना चाहते हैं तो सुक्रवार के दिन